हलो नमस्कार फ्रेंड्स एक और बार मैं आप सब लोगों का फिर से हार्दिक स्वागत करता हूँ लास्ट वीडियो के अंदर जब मिले थे उस टाइम पे यहां पर बात होई थी कि कुरूड वाइल जो है वो एक बार 3950 के आसपार जा सकता है वहाँ पर एक strong resistance है अगर वो level उपर की दरब sustain करता है तो हम उपर जाएंगे else वो एक बढ़िया वारा जो है वो strong resistance है तो आप ध्यान रखना कुरूड वाइल के अंदर वो level के आसपार तो जहां पर किसी जो हमारे दोस्त ने 380 के level के आसपार भी buying किया होगा 3800 तो भी उसको जो है वो डेड़ सो point के आसपार का जो है वो फाइदा हुआ होगा ठीक है वो level जो है वो हमें देखने को मिला था 3950 का हमने बताया था तो 3976 का उसने हाई लगा है मतलब वहां से जो है वो exit level से मुड़ा है घूमा है अब अमें यह ध्यान रखना है कि नीचे कौन से लेवल हमें द्यान में रखने चाहिए तो वो चार्ट के उपर बता देता हूं दोस्तों तो आप जो है वो थोड़ा जा ध्यान रखना पहला जो लेवल आपको ज्यान में रखना है वो है 3794 का लेवल अगर यह लेवल काटता है यह लेवल नीचे गूमता है तो फिर यह जो है वो एक बड़ी गिरावट कर सकता है 3, 7, 5, 5 के लेवल के आसपास फिर ये लेवल कटने के बाद हमें जो है वो ये लेवल देखने को मिल सकता है 3, 7, 0, 0 तो यहां तक अगर correction होता है तो normal correction है लेकिन अगर ये correction आगे बढ़ता है तो फिर आपको ये जो है वो 3, 6, 1, 6 के लेवल के आसपास crude oil जो है वो जाता हुआ देखने को मिल सकता है तो अब उपर की जो जगे थी लास्ट विक के अंदर जब हम मिलेते हैं उस टाइम पे भी बात की थी कि उपर की जो जगे थी वो अभी बाकी है 1,500 पॉइंट की और जो भी दोस्त हमारे साथ जुड़े हैं 3,3100 पॉइंट से लगातार बताते आएगी हम जो है वो 3,900 बहुत ही जल्दी जाने वाले हैं और ये दोस्तो दो महिने पहले की बात है ज्यादा टाइम नहीं हुआ है वीडियो भी जाके देख सकते हो तो दो महिने के अंदर लगबग लगबग 600-700 पॉइंट की रेली है वो एक सिंगल वे में आपको देखने को मिली है मतलब 60-70,000 रुपे जो है वो अगर पॉइंट के हिसाब से अगर हम देखने जाए तो आपको प्रॉफिट हुआ होगा ठीक है हमारा ग्रूप भी है दोस्तों लाइव मार्केट के अंदर जो हम डिस्कस करते है अगर आप जूड़ना चाहो तो मीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक मिल जाएगा आप हमारे साथ जूड़ सकते हो तो ये जो है वो क्रूड ओयल के सपोर्ट की बात हो गई नीट का लेवल और फाइनल है 3976 अब जो भी दोस्त इसको बाई करना चाहते है मेरा मानना यह है मेरा पर्सनल ओपिनियन मेरा चार्ट एडिन मुझे यह बता रहा है जब तक यह 3976 लेवल के ऊपर जाके क्लोजिंग नहीं कर लेता है तब तक जो है वह अमें इसके अंदर वाई की तरफ नहीं जाना चाहिए क्योंकि उसके उपर जो है वह 100 पॉइंट की जो रेंज है अमने वह भी बात की थी कि अगर 3950 के ऊपर जाके सस्टेन करता है क्लोजिंग करता है तो 4000-4050 तक जा सकते हैं लेकिन वहां से तो उसको घूम नहीं है ठीक है यह भी अमने बात की थी तो अब यहां से यह वह घूम चुका है दोस्तों तो अब देखते हैं कि क्या होता है लेवल और सपोर्ट जो है वो आप देख सकते हो यहां पर थोड़ा सा चार्ट जूम कर लेता हूँ पड़ा कर देता हूँ तो आपको जो है वो देखने वो मिल जाए लेवल भी नौट डाउन कर सकते हो यहां पर और ट्रेडिंग के लिए कौन से लेवल हमें ध्यान में र सब्सक्राइब कर सकते हो तो आपको लर्निंग के साथ साथ अर्निंग भी होगी लर्निंग मतलब आप चार्ट एनालीस सीखोगे और वो गुरूप के अंदर जो है वहम तीन महिने तक लाइव कॉल भी जो है वहां पर डिसकस करेंगे चलिए दोस्तों तो आप बात कर लेत जैसे की नेचरल गैस, क्रूड ओयल, सिल्वर एन गोल तो आज ही सब्सक्राइब कीजिए हमारा MCX ग्रूप ग्रूप का जो लिंक है दोस्तों वो आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर प्रोवाइड किया है वो लिंक अगर आप उपन करोगे तो आपको हमारी एप्लिकेशन के उपर ले जाएगा, वहाँ पर स्टोर का उप्शन मिलेगा, वहाँ से आप हमारा ग्रूप जो है वो जोईन कर सकते हो, जो ग्रूप की फीस है दोस्तों वो है फंदरा सो रूपे तीस दिनों के लिए और ये ग्रूप के अंदर आपको इंट्राडे में जहां पर मौका ह होगा, साथ में पॉजिशनल दोनों ही टाइप के जो ट्रेड है वो मिलेंगे, तो आज ही अगर आप जोईन होना चाते हो, तो डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक के वो ओपन करके हमारा ग्रूप जो है वो जोईन कर सकते है, तो दोस्तों पहला जो हमें सपोर्ट द्यान मे लेना है क्रूड वाइल के लिए वो है 3790 का लेवल, यह जो है वो बहुत ही इंपोर्टन रहेगा, अमारे लिए क्लोजिन बिजिस के उपर अगर यह लेवल कटता है नीचे की तरफ तो गिरावाट हो सकती है, 3745 के लेवल तक इसको जो है वो आप फाइनल जो है वो मान के सलो support अगर फाइनल जो है वो गिरता ए तो टोटता नीचे की तरफ जाता है तो 3720 तक हम जा सकते है और उसके नीचे जाते है तो 3680 के लेवल तक हम जा सकते है तो यह जो support है पूट आइल के नेक्स्ट विक के अंदर आपको ध्यान में रखने हैं और किसी को अगर सेल करना हो तो एसल रख सकता है हम बात कर लेते हैं टार्गेट के बारे में टार्गेट में दोस्तों नंबर 1 टार्गेट रहेगा हमारा 3865 का लेवल 3865 जो है वो बहुत ही इंपोर्टन रहेगा नेक्स्ट विक के लिए जब तक ये level के उपर जाके sustain नहीं करता है closing नहीं करता है तब तक जो है वो इसके उपर खत्रे की गंटी बनी रहेगी next support, next हमारा level है 3910 का level ये जो है वो हमारे लिए final target का काम करेगा next week के लिए अगर ये final target उपर की तरब काट के sustain करता है तो 3935 तक हम जा सकते हैं मेरा मानना का है वो मैंने आपको बता दिया जब तक क्रूड ये 3980 के उपर जाकर क्रूजिंग नहीं करता है तब तक कोई भी इसके अंदर बाई position में नहीं जाना चाहिए ये मेरा मानना है ये मैंने आपको बता दिया अगर आपको learning करना है नीचे लिंक मिल जाएगा दोस्तों आपको बता दिया था तो आप जाएगे दोस्तों सीखिये लर्न कीजिये तो अपने आप ऐसी चीज़ों वह फाइं कर सकते हो मैं यह तो बोल नहीं रहा हूं कि आप गर के पैसे निकालों यहां पर यूटूब के उपर आपको बता दिया था उसमें से जो कमाया है पूर्ड कीजिया है उसको अपने ऊपर अपने दिमाग के ऊपर दोस्तों जो है वह खरचा करोगे अपने दिमाग के ऊपर नॉलेज के ऊपर अगर आप कुछ इन्वेस्ट करोगे तो वही चीज़ों आपको कमा कर दे सकते हैं ठीक है चलिए आप बात कर लेते हैं डॉलर प्रविक प्रुट खं़ खेंग इस अपर को फ्रूड अट अटम प्राइंट यह फिद थे लो फ्रूड थे ते यह वह अवरी इंपोन फोरूड एल तो फस्ट जिस लेवल कैसे लेख द बडंग प्रूड एंज न द टेखंग इंट एंट समें और टूंट अ एंट एंगर ज next week so crude oil can starting correction from that resistance area now our support is 51.45 for next week after breaking we can say 50.90 final support if this level can break then we can say 50.55 level to 50.10 okay so it's a support side for crude oil now we are discuss about the target side number one target for crude oil for next week is a 52.45 level which is a very important for crude oil for next week if this level can sustain then we can see 53 level which is our final target for next week after sustaining this level we can see 53.50 level to 54 level and as my personal opinion now crude oil can buy only and only above 54 level when it continue closed above 54 two to three days else ignore to buy crude oil we can sell crude oil with the sl of 54 level on the closing basis and our target uh you can on you can see on the screen 51.45 50.90 50 level can be possible if we can short with the sl of 54 thanks for watching this video subscribe and take part 5 у supre Humble in mublement आपकोर अब्से और अब अबते हों लिव अव्से हैं और ओंसे सु है simple दोस्तो हमारा course subscribe करना है price जो है वो आपको यहाँ पर दिख रहा है course का जो link के वो description के अंदर आपको provide किया है आप जैसे ही link open करोगे आपको application के उपर ले जाएगा वहाँ पर store का option होगा और वहाँ से आप जो है earning का learning भी होगी और साथ में earning भी होगी